क्या आपने कभी सोचा है कि आकाश में घूमते हुए एक ग्रह हमारे जीवन को किस तरह से प्रभावित करते हैं? ये नौ ग्रह जो हमारे आसपास के ब्रहमाड के जादुवी रंगों को दर्शाते हैं, जीवन के हर पहलू में संतूलन और उर्चालाते हैं. इस वीडियो में जानते हैं कि क्यूं ये नवग्रह हमारे जीवन में इतना महत वो रखते हैं और कैसे उनकी पूजा से हम सकरात्मक बदलाव ला सकते हैं? नवग्रहों की पूजा एक प्राचीन परंपरा है, जो मानव जीवन पर ग्रहों के प्रभाव को समझने और उनसे लाव प्राप्त करने के लिए की जाती हैं. नवग्रहों में सूर्य, चंद्रमा, मंगल, बुध, गुरु, शुक्र, सनी, राहु और केतु शामिल हैं. हर ग्रह का व्यक्ति के जीवन पर विशेश प्रभाव परता है और इनकी पूजा का उद्देश सकरात्मक उर्जा को आकरशित करना और नकरात्मक प्रभावों से जीवन और उर्जा का परतीक माना जाता है यह आत्म विश्वास स्वास्थ और सकरात्मक था ग्रह है सुर्य की पूजा से व्यक्ति के इच्छा शक्ति और आत्म बल में व्रद्धी होती है चन्द्रमा, मन और भावना का परतीक है यह मांनसिक शांती, समरपड और प्रेम क को बढ़ाता है चंद्रमा की पूजा से मानसिक तनाफ कम होता है और व्यक्ति में भावनात्मक संतुलंप स्थापित होता है मंगल को शक्ति साहस और उज्जा का प्रती हिद्ध की पूजा से व्यक्ति में निड़ता और साहस का विकास होता है बुद्ध ज्यान और बुद्धी मता का ग्रह है ये संचार, व्यापार और सिक्षा से जुड़ा होता है बुद्ध की पूजा से व्यक्ति में तरकशर्क्ति और समबात कोशल में व्रद्धी होती है गुरु ज्यान, सिक्षा और समःत्धी का ग्रह है ये भाग्य और वैभव का प्रतीक माना जाता है गुरु की पूजा से व्यक्ति को ज्यान और माद दर्शन मिलता है शुक्र, प्रेम, सौंधर्य और समरपन का ग्रह है ये भहुत एक सुख सुविधाय और संब्रिद्धी का प्रतीक है शुक्र की पूजा से व्यक्ति के रिष्टे में सामन जस्य और प्रेम बढ़ता है शनी न्याय और कर्म का ग्रे है ये व्यक्ति को संघर्ष और कड़ी महनत की सिक्षा देता है शने की पूजा से व्यक्ति के कर्मों का फल संतुलित होता है और नकारात्मक्ता कम होती है राहू और केतु को छाया ग्रह माना जाता है ये व्यक्ति के जीवन में भ्रम और अनिश्चयता लाते है इनकी पूजया से व्यक्ति के जीवन में स्थिरता और स्पष्टता आती है यदि नव ग्रहों की पूजया नहीं की जाती तो इसके परिणाम अच्छे नहीं होते ग्रहों का प्रभाव हमारे मानसिक और स्वास पर पड़ता है पूजा ना होनी पर व्यक्ति मानसिक तनाव, चिंता और अवसाद का शिकार होता है इसे जीवन में कचनाईयां बढ़ सकती है हर व्यक्ति के कर्मों का फल उसके ग्रहों पर निर्भर करता है पूजा ना करनी पर व्यक्ति को अपने कर्मकार अकरात्मकफल भोगना पड़ सकता है जो उसके जीवन में असफलता और विफलता का कारण बन सकता है ग्रहों का प्रभाव व्यक्तित्व रिष्टों पर भी होता है नवग्रहों की पूजा ना होने से रिष्टे में दरार आ सकती है और प्रेम, सामन जस्य और विश्वास में कमी आ सकती है कई बार ग्रहों की इस्तिती स्वास्त पर भी असर डालती है पूजा ना होने पर व्यक्ति को स्वास्त समंधि समस्त्याओं का सामना करना पर सकता है जोसे मानसिक तनाव, अनिद्रा और शारणिक विमारिया नवग्रहों की पूजा केवल धार्मिक परंपरा नहीं है बलकि ये मानव जीवन के विभिन पहलियों को समझने और संतुलित करकनी का एक साधन है ये पूजा व्यक्ति को आत्मिक और मानसिक शक्ति प्रदार करता है जिससे वेश जीवन में आने वाली चुनौतियों का सामना कर सके अब आप समझ गए होंगे कि क्यों की जाती है नव ग्रफों की बूजा इस विडियो में बस इतना ही आपको ये जानकारी कैसी लगी अपनी राय हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं विडियो पसंद आईते हो तो लाइक और शेयर करें और चानल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें